यूपी में काबा गानगाकर चर्चा में आने वाली लोगगाई का नेहा सिंग राठोर को यूपी पुलिस का नोटिस मिलने के बाद से वे चर्चाओं में बनी हुई है तो इसी बीच खबर आई है कि आई-एस की कोचिंग में अध्यापन का कार कर रहे उनके पती हिमांशु सिंग ने मशूर अध्यापक विकास दिविकीर्ती का साथ छोड़ दिया है इस तीफे की जानकारी खुद हिमांशु ने अपने सोशल मीडिया हैंडल से दी द्रश्टी आई-एस के संस्थापक विकास दिविकीर्ती के संस्थान से इस्तीफा देते हुए नेहा सिंग राठोर के पती ने फेस्बुक पर लिखा यह तथ्यात्मेक रूप से एकदम सही है कि मुझे द्रश्टी संस्थान की तरफ से दो दिन पहले इस्तीफा मांगा गया था और मैंने कल ही अपना इस्तीफा दे दिया है पर इस बात का नेहा को नोटिस दिये जाने से शायद कोई संबंध हो एक अध्यापक और एमप्लॉयर की रूप में विकास दिव्विकीर्ती सर का व्यभार मेरे प्रती हमेशा इसने ही पूर्ण रहा और मैं बिलकुल नहीं चाहता कि मेरे इस तीफे को मुद्दा बना कर उनकी छवी धूमिल की जाए विनम्र निवेदन है ऐसा मत कीजिए दरसल कांट पर दिहाद की अगनी कांट को लेकर पिछले दिनों नहा सिंग्राठोर ने गीत गाया था जिसके बाद उनका ये गीत सोचल मेडिया पर तीजी से वाइरल होने लगा इस गीत पर उन्हें यूपी मुलिस ने नोटिस दे कर साथ दिनों के भीतर जवाब मांग लिया नहा सिंग्राठोर ने नोटिस मिलने का वीडियो सोचल मेडिया पर शेर किया तो कई तरह की चर्चाएं होने लगी